हेलो दोस्तों, welcome to my channel. इससे वा-, पिछले वाले वीडियो में हमने, अ, सिस्टम की पहली प्रॉपर्टी की थी, लीनियर से linear and non linear system. अ, ये उसी का नेक्स्ट पार्ट है, causal and non causal system. देखिए causal and non causal system क्या होता है, ये काफ़ी आसान है इसको आइडेंटिफाई करना। इसमें क्या, इसमें क्या हमें देखना होता है, जो आउटपुट है, प्रेजेंट आउटपुट है, वो इनपुट की को, अ, प्रेजेंट वैल्यू पे डिपेंड करता है, फ्यूचर वैल्यू या पास्ट वैल्यू पे डिपेंड करता है। तो उसी के अकॉर्डिंग हम causal या non causal system define करते हैं। देखिए causal की सिस्टम को मैं, अ, डेफिनेशन लिखता हूँ पहले। causal system क्या होता है, causal system क्या होता है, अगर हमारा प्रेजेंट आउटपुट डिपेंड करता है या तो प्रेजेंट इनपुट पे या, या पास्ट, पास्ट इनपुट पे। ध्यान से सुनना, हमारा जो प्रेजेंट आउटपुट है वो डिपेंड कर रहा है या तो प्रेजेंट इनपुट पे या पास्ट इनपुट पे या दोनों पे, तो हम उस सिस्टम को कहेंगे causal. अगर ऐसा नहीं है तो हम उस सिस्टम को कहेंगे non causal. ठीक है, तो इसकी डेफिनेशन क्या होगी, मैं एक पहले वीडियो रोक कर लिख दे रहा हूँ। डेफिनेशन मैंने लिख ली है, देखिए एक बार और पढ़ा देता हूँ। जो प्रेजेंट आउटपुट होता है अगर वो डिपेंड करे प्रेजेंट और पास्ट या दोनों पे वैल्यूज ऑफ इनपुट, तब उस सिस्टम क्या कहेंगे हम, causal. अगर हमारे सिस्टम का, का प्रेजेंट आउटपुट डिपेंड कर रहा फ्यूचर इनपुट पे भी, यानी प्रेजेंट पे ही, पास्ट पे और फ्यूचर इनपुट पे भी डिपेंड कर दे, तो उसे हम कहते हैं non causal. अब देखिए ये प्रेजेंट इनपुट, पास्ट इनपुट और, और ये फ्यूचर इनपुट क्या होता है, मैं एक बार यहाँ पर समझाता हूँ, एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। ये y यहाँ पे क्या लिखा रहता है, y ऑफ टी, ठीक है, यहाँ पे x ऑफ टी रहता है, ठीक है, x ऑफ टी ये अगर इस टाइप से दे रखा है, ठीक है। देख यहाँ पे t को देखना, यहाँ ये, ये प्रेजेंट आउटपुट हो गया और ये क्या हो गया, इस, इसको देखना, फिर उसके बाद इनपुट को, इनपुट में t की वैल्यू देखनी है, यहाँ पे t है तो यहाँ पे t है, तो यहाँ पे अगर इसको मैं प्रेजेंट कहता हूँ, ठीक है, इसको अगर मैं प्रेजेंट मानता हूँ, अगर देखिए t की जगह मैं, टी की जगह अगर मैं 2 पुट करूँ तो यहाँ पे t के अगेंस्ट 2 कितना हो जाएगा, 2, तो 2 प्लस टू 2, तो इसे कहते हैं हम प्रेजेंट। अगर ऐसा हो दिया होता एक्स टी माइनस वन, है ना, तो अगर मैं t की जगह 2 पुट करूँ, ठीक है, तो ये हो जाएगा वाई टू और ये हो जाएगा टू माइनस वन यानी 1। अगर ये प्रेजेंट इनपुट है तो ये क्या हो जाएगा 2 पे, अ, अगर मैं इनपुट 2 दे रहा हूँ, मुझे आउटपुट क्या, अ, सॉरी इनपुट अगर मैं 1 दे रहा हूँ तो आउटपुट क्या हो जा रहा है 2, यानी इन, अ, मेरा आउटपुट जो है किस पे डिपेंड कर रहा है, पास्ट वैल्यू पे, तो ये कौन सी हो जाएगी, पास्ट वैल्यू, ठीक है।
अगर ऐसा हो y t equals to x t plus three, ठीक है, अगर टी की जगह मैं वन रखता हूँ तो एक्स टी प्लस फोर हो जाएगा। प्रेजेंट इनपुट जो है मेरा वन है तो आ, वो कितना हो जा रहा है, अब जो सॉरी प्रेजेंट आउटपुट मेरा वन है और जो प्रेजेंट इनपुट है वो क्या हो जा रहा है फोर, यानी वो कौन सी वैल्यू हो गई, फ्यूचर वैल्यू, ठीक है। कहने का मतलब है जो टाइम एक्सिस वाला होता है पॉइंट जहां पे वाई वाला होगा, ठीक है, उसको हम प्रेजेंट मानेंगे, इससे पीछे वाली होती है पास्ट, और ये कौन सी होती है फ्यूचर वैल्यू, ठीक है, ये होती है प्रेजेंट, ये पास्ट, ये फ्यूचर वैल्यू। अगर नहीं समझ आए तो ये टाइम बना लेना, उसके बाद समझ आ जाएगा, ठीक है, मैं इसके थ्रू भी समझाऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बताना इसमें कौन causal है कौन non causal है, तो जल्दी जल्दी बस बताना। यहाँ पे देखो अगर कुछ समझना है बस अ, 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 कुछ भी पुट कर दो, वाई इक्वल्स टू मान लिया टू पुट कर दिया, तो मैंने y t equals to two put कर दिया, तो ये हो जाएगा एक्स ऑफ जीरो, ये हो जाएगा एक्स ऑफ सिक्स। नहीं समझ आ, तो टाइम एक्सिस बना लो, जो आउटपुट प्रेजेंट आउटपुट है वो कितना टू, ठीक है। अब इससे वैल्यू देखनी है, एक आ रही है जीरो, जीरो टू से पहले आएगी, ठीक है, तो ये कौन सी हो गई प्रेजेंट इनपुट, और ये सिक्स, सिक्स आएगी यहाँ पे, ठीक है, टू से आगे आएगी ना, ये कौन सी हो गई फ्यूचर वैल्यू। अगर फ्यूचर वैल्यू भी आ जा आ जाती है तो क्या होता है, अगर फ्यूचर वैल्यू हमारा जो आउटपुट है, प्रेजेंट आउटपुट है, वो फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है, देखिए पास्ट, पास्ट वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है और फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। अगर ऐसा होता है तो सिस्टम कौन सा होता है, non causal, ठीक है। non causal को मैं एनसी से लिखता हूँ, causal को लिखूंगा सी से, non causal लिखूंगा सी से, ठीक है। non causal को एनसी से और causal को सी से। नेक्स्ट ऐसे ही बस कुछ नहीं करना, बस यहीं अंधाधुंधा जो भी रखना है रख दो, ठीक है। तो टी का रख दो। यहाँ पे देखिए इस पे कोई फर्क नहीं पड़ना, ये this is not input. Input क्या हमारा एक्स वाला, जो एक्स वाला होता है वो होता है इनपुट, ठीक है, ये ध्यान रखना, ये है इनपुट, ये नहीं है। तो वाई का टू मैंने मान लिया टू रख दिया उसके टी की जगह, तो इसमें कुछ भी फर्क हो हमें इससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे क्या रहा है, केवल देखना कौन सा एक्स के अंदर वाला। तो टू प्लस वन थ्री हो गया, ठीक है। तो मैं इसका जब टाइम एक्सिस ड्रॉ करता हूँ, टू यहाँ पर आएगा, ठीक है, ये हो गया मेरा प्रेजेंट आउटपुट। थ्री, थ्री कहाँ पर आएगा, यहाँ पे, ये, ये कौन सी हो गई future value, future value of input, ठीक है। तो हमारा प्रेजेंट आउटपुट किस पे डिपेंड कर रहा है, फ्यूचर वैल्यू ऑफ इनपुट। तो मैं इस सिस्टम को क्या कहूंगा, causal, ठीक है। तो ये कौन सिस्टम हो गया मेरा, causal.
नेक्स्ट इसी टाइप से एक एक सेकंड में क्वेश्चन है बस। T plus four x t minus one रखो कोई भी वैल्यू अगर मैं टू रखता हूँ तो क्या होगा? टू इस पर तो कुछ, यहाँ तो कुछ भी हो, इससे कोई मतलब नहीं है जिससे उसकी मल्टीप्लाई हो रही है इनपुट में, ठीक है? उससे तो हमें देखना ही नहीं है, ठीक है? हमें देखना क्या है बस केवल इसको, इस, इससे मतलब है हमें। तो एक्स टू माइनस वन कितना हो जाएगा? वन, ठीक है? इसका मैं टाइम एक्सिस पे ड्रॉ करता हूँ, टू यहाँ पर आएगा, ये कौन सा मेरा? प्रेजेंट आउटपुट पी ओ लिखता हूँ मैं, ठीक है इसको। तो वो कितना आ रहा? वन। तो इसका मतलब क्या हो गया? ये मेरा, ये क्या आ गया मेरा? पास्ट इनपुट। तो मेरा प्रेजेंट आउटपुट किस पे डिपेंड कर रहा है? पास्ट इनपुट पे। देन सिस्टम इज causal. क्या होगा सिस्टम? causal होगा, ठीक है। नेक्स्ट, एक सेकेंड, यहाँ पे देखिए, यहाँ जो प्रेजेंट आउटपुट है फ्यूचर वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है। अगर ऐसा होता तो सिस्टम कौन सा? non causal. मैंने गलती से causal लिख दिया था, ठीक है, इसको ठीक कर लेना। नेक्स्ट, वही देखिए, यहाँ पर टी है, यहाँ टी प्लस फाइव है, मैं यहाँ पर टू रखूंगा, यहाँ वैल्यू हो जाएगी सेवन। तो प्रेजेंट यहाँ टू है, यहाँ सेवन हो गया। प्रेजेंट आउटपुट किस पे डिपेंड कर गया? फ्यूचर वैल्यू पे। तो ये सिस्टम कौन सा हो जाएगा? Non causal. एक एक सेकंड में करना, ठीक है। अब यहीं पे देख देख के देखिए, y t, y t equals to x sine t, तो इसका कैसे पता लगाएंगे? अगर मैं t equals to pi by two रखता हूँ तो ये कितना हो जाएगा? Y equals to pi by two x sine pi by two कितना होता है? वन, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो, इसको एक्सिस को बनाओ, इससे पता लगाते हैं। पाई बाई टू यानी थ्री पॉइंट वन फोर के इक्वल होता है लगभग, ठीक है, और इनपुट है वन, ठीक है। ये पास्ट, ये क्या पास्ट प्रेजेंट आउटपुट और ये, ये क्या present past output, past input, ठीक है। तो आउटपुट हमारा किस पे डिपेंड कर रहा है? <coughs> अब देखने में क्या लग रहा है, हमारा जो पास्ट आउटपुट है वो किस पे डिपेंड कर रहा है? पास्ट वैल्यू, प्रेजेंट आउटपुट हमारा किस पे डिपेंड कर रहा है? पास्ट इनपुट पे। लेकिन हमें केवल एक ही वैल्यू पे चेक नहीं करना। अगर मैं देखिए, मैं t equals to minus, minus pi by two रखता हूँ, यहाँ पे देखने पे लग रहा है कि ये causal होगा, देखते हैं causal होता है या नहीं। अगर टी इक्वल्स टू मैं माइनस पाई बाई टू रखूँ तो t equals to minus pi by two भी तो रख सकता हूँ मैं, तो ये कितना हो जाएगा? X sine pi by two मतलब एक्स ऑफ माइनस वन। अब इसका मैं टाइम एक्सिस ड्रॉ करता हूँ, टाइम एक्सिस पर इसको ड्रॉ करो। पहला प्रेजेंट इनपुट कितना? Minus three point one four, minus three point one four, ये प्रेजेंट आउटपुट है मेरा, और वो कितना? माइनस वन, माइनस वन इसके आएगा आ गया, ठीक है। ये कि, कितना क्या हो गया मेरा फ्यूचर इनपुट। देखिए यहाँ पे देखिए कंडीशन फेल हो रही है, कंडीशन फेल हो रही है तो यानी यहाँ पे देखिए causal लग रहा था, यहाँ पे जब मैंने माइनस में वैल्यू रखनी शुरू की तो मुझे कैसे मिला ये non causal, ठीक है। तो ये सिस्टम कौन सा होगा, non causal. ये ध्यान देखना, केवल एक ही वैल्यू पे नहीं रखना, कम से कम दो या तीन वैल्यू के लिए तो जाना, ये मतलब सोचना अपनी तरफ से। जब ये ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेते हैं ना, अपने आप सामने आने लगती हैं चीज़ें। Next, y t equals to two x, two x t plus three, three से कोई मतलब नहीं ना टू से मतलब, मुझे मतलब है किससे, एक्स ऑफ टी से। अगर यहाँ टू रख, टू रख, टू रखूंगा तो यहाँ पे टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ y of two x of two, तो ये सिस्टम कौन सा हो जाएगा मेरा, causal, ठीक है। नेक्स्ट इस वाले को बताओ एक सेकंड में, इससे कोई मतलब नहीं, इनपुट क्या है मेरा x of t, x of t y of t. अगर यहाँ टू रख, वाई ऑफ टू होगा तो एक्स ऑफ टू होगा, तो यानी present output depend on present input, तो सिस्टम इज causal. नेक्स्ट इसी टाइप से देखिए, next y of n x of n, n greater than this x, और मतलब एन की वैल्यू जब वन से वन या वन से ज़्यादा होगी तो वैल्यू ये होगी, एन इक्वल टू जीरो पे ये, n equal to minus one से कम वैल्यू होगी तो ये वैल्यू होगी। तो मुझे चेक करना है ये causal होगा या non causal. <coughs> अब देखिए एन इक्वल टू अगर मैं माइनस टू रखता हूँ, पहले इस वाले को चेक करो इन दोनों को, अगर मैं एन की वैल्यू टू रखूँ तो ये कितना हो जाएगा two, n equal to greater than two है तो इस वाले में रखूंगा तो ये हो जाएगा टू, ठीक है। यानी present output depend on present input, इससे तो कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, ये causal है। इस वाले से चेक करते हैं, n equal to minus two रखो तो यहाँ पे माइनस टू हो जाएगा, यह माइनस टू प्लस वन ये हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। तो प्रेजेंट, प्रेजेंट जो इनपुट है मेरा, प्रेजेंट इनपुट यानी माइनस टू यहाँ पर प्रेजेंट आउटपुट सॉरी डिपेंड कर रहा किस कौन सी वैल्यू पे, यहाँ पे ध्यान से देखो, प्रेजेंट, प्रेजेंट आउटपुट मेरा डिपेंड कर रहा है, ये कौन सी वैल्यू है इसकी, फ्यूचर वैल्यू इनपुट की, तो सिस्टम कैसा हो जाएगा non causal, ठीक है। एक लाइन में answer. Next y n, y n से कोई मतलब नहीं, एक्स एन देखना केवल, एक्स एन देख लिया, एक्स एन अगर एन इक्वल्स टू मैं टू रखता हूँ यहाँ पे कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये सिस्टम इज causal. नेक्स्ट यहाँ पे देखने पे क्या लग रहा है, देखिए एन स्क्वायर, अगर मैं एन की जगह टू रखता हूँ तो क्या आएगा, टू का square four, present output depend on future in input, system is non causal. Next y n, y n equals to x की पावर थ्री एन, देखिए यहाँ पर अगर मैं टू रखता हूँ तो एक्स की पावर थ्री टू ही रहने वाला, यानी प्रेजेंट इनपुट डिपेंड, जो प्रेजेंट आउटपुट है depend on present value of input, ठीक है। टू रखो या माइनस टू रखो कोई फर्क पड़ेगा क्या, नहीं पड़ेगा, तो सिस्टम इज causal, ठीक है। एक एक लाइन के आंसर थे इस टाइप से कर, जो भी क्वेश्चन आएगा इस टाइप से कर देंगे।
इस वीडियो में इतना ही। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आपको हमारा वर्क पसंद आ रहा है तो आप इसको शेयर कर सकते हैं जिनको, जो लोग इसकी ज़रूरत है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, ठीक है। जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।